बीजेपी के मेघालय के अध्यक्ष हैं, उनका बयान मैंने बीफ पर सुना था और मुझे अच्छा लगा था कि ऐसा बयान इतनी स्वतंत्रता से कोई भारतीय जनता पार्टी में दे सकता है। दो शब्द की चुनौती देती हूं, भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता ऐसा बयान देश के किसी और हिस्से में जाकर बोल दे जहां पर संशय पर हत्या कर दी जाती है, तो बीजेपी के अध्यक्ष मेघालय के जितना चुप रहे उनके लिए कारगर रहेगा। बीजेपी के मेघालय के अध्यक्ष सिर्फ ये बता दें कि उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष आके कहते हैं special task force no less than Supreme Court of India के रिटायर्ड जज के अधीन गठित होगा और वहां पर आप उस सरकार का हिस्सा बनने जा रहे हैं। और जहां तक आपने प्रोसिक्यूशन की बात करी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की, तो अगर वैलेंटाइंस डे पे युगल जोड़ियों को पीटा जाता है, कालिख पोती जाती है उनके चेहरे पर, या 25 दिसंबर को जब यीशु मसीह का जन्मदिन मनाया जाता है दुनिया भर में, आप उनकी मूर्तियां तोड़ते हैं उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में, जब आप क्रिसमस मनाने जाने वाले लोगों का और एक सांता क्लॉज बने आदमी को पांच-पांच लोग मिलकर पीटते हैं, वो कौन सा लोकतंत्र है और वो कितनी हिफाजत कर रहे हैं किसी क्रिश्चियन की, ये भी बताने का कष्ट करेंगे वो। आपका सवाल बहुत अच्छा है। एक हमारा बयान निकालकर दिखवा दीजिए जहां पर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा हो कि हम स्पेशल टास्क फोर्स गठित करेंगे सुप्रीम कोर्ट रिटायर्ड जज की अध्यक्षता में, क्योंकि ये नंबर वन भ्रष्ट सरकार है। जिस सरकार का आप पांच साल हिस्सा रहे उसके खिलाफ आप प्रोब कराने की बात कर रहे हैं, उसके खिलाफ प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री तक बोल रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष बोल रहे हैं, और अब आप उनके साथ गलबैया करने को तैयार और हम सवाल भी ना उठाएं, ये तो नहीं होगा। आपने हमारी महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की बात करी, बड़ा अच्छा जिक्र लाया, क्योंकि हमने साथ मिलकर भाजपा के 33 साल के किले को ध्वस्त किया है कस्बा पेठ पर। अभी भाजपा उस हार से उबर नहीं पाई है और भाजपा ने हमारे अलायंस पार्टनर के साथ जो जो करना था महाराष्ट्र में वो वो करके लोकतंत्र को बिल्कुल क्षीण करने का काम किया है। मैं आपसे पूछती हूं, आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया कट्टरता का, हमारे कौन से अलायंस पार्टनर ने कौन सी कट्टरता दिखाई है? मुझे लगता है सवाल पूछना अच्छी बात है, लेकिन आज की वस्तुतः स्थिति को नकार दें हम और हम इस पर कुछ ना बोलें, वो शायद लोकतंत्र का भी असम्मान होगा। ऐसा है <clears throat> कि हम बिल्कुल भी कंफ्यूज्ड नहीं है, हमारी पार्टी का स्टैंड बिल्कुल क्लियर है। अगर आज राबड़ी देवी के यहां सीबीआई रेड कर रही है, हम उसकी भर्त्सना करते हैं और इसलिए करते हैं क्योंकि ये कोई संयोग नहीं है कि चार गुना ईडी के केसेस बढ़ गए 2014 के बाद और पंचानबे प्रतिशत केसेस आपके सारे के सारे विपक्ष के खिलाफ है। आपकी ईडी, आपकी सीबीआई, आपका income tax department, department of revenue intelligence जो ऑलरेडी प्रोब कर रहा है, वो अडानी के घर नहीं पहुंचता है, अडानी को एक नोटिस नहीं जाता है, वहां उनके पोर्ट पर भैया मुंद्रा पोर्ट पर लाखों करोड़ों रुपए की ड्रग्स पकड़ दी जाती, एक एनसीबी की रेड नहीं होती है, कोई चर्चा नहीं होती है। तो हमारा जो स्टैंड एजेंसीज के दुरुपयोग पर है वो बिना संशय के, बिना लब्बो लबाब के एक ही बात है कि एजेंसीज का दुरुपयोग ऑपोजिशन के खिलाफ किया जाता है। लेकिन जिस वाक्य का आप जिक्र कर रहे हैं, एक यह भी सच है कि दिल्ली की शराब नीति उस वक्त बनाई जा रही थी जब दिल्ली बेदम होकर बिना ऑक्सीजन के तड़प रहा था, और अगर यह नीति विड्रॉ ना करी गई होती तो हर घर के नीचे शराब का ठेका खुलने का बंदोबस्त हो गया था, महिला सुरक्षा या अराजकता को ताक पर रखकर। तो यह सवाल कैसे नहीं उठेगा? और यह सवाल इसलिए भी उठेगा कि जब विपक्ष बाकी विपक्ष के खिलाफ एक्शन करती हैं ये एजेंसीज, चाहे वो हमारे नेता हो या चाहे वो बिहार में हो या चाहे वो महाराष्ट्र के नेता हो, आम आदमी पार्टी एक शब्द नहीं बोलती। क्यों नहीं बोलते वो? आपको डिसाइड करना है कि आप भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है या आप विपक्ष में हैं, और अगर आप विपक्ष में हैं तो आपको विपक्ष के साथ हर मुद्दे पे खड़ा रहना पड़ेगा। और इसमें सबसे बड़ा पाखंड और ढोंग तो भारतीय जनता पार्टी का नजर आता है। सात सांसद आपके थे, आठ विधायक आपके थे, तमाम काउंसलर आपके थे, लेकिन जब यह शराब नीति बन रही थी तो सबको सांप सूंघा हुआ था। उन लोगों की लिस्ट देख लीजिए जिनको फायदा पहुंचाने का काम आप करने वाली थी, उसमें से अधिकांश तो भाजपा के डोनर लिस्ट में नाम आता है। तो ये जो नूरा कुश्ती है, इस पर हम कंफ्यूज बिल्कुल नहीं है। हमारा स्टैंड क्लियर है कि आरोप बड़े गंभीर हैं, आरोप के ओरिजिनल कंप्लेनेंट शिकायतकर्ता हम हैं और इस पर बिल्कुल जांच होनी चाहिए। लेकिन उसी सांस में मुझे बिल्कुल भी संशय नहीं है यह कहने में कि अधिकांश जगहों पर आप ऑपोजिशन के खिलाफ ही अपनी एजेंसी को यूज करते हैं। कहां इनकी एजेंसी क्यों नहीं पहुंची अपने कर्नाटक एमएलए के यहां जिनका लड़का 40 लाख की घूस लेते हुए पकड़ा गया? कहां ये एजेंसी येड्डी जी के खिलाफ जब अब उनका हाथ पकड़ के मोदी जी टहला रहे हैं क्योंकि इलेक्शन आ गए, उनको गंभीर आरोपों के दौरान निकाला गया था। तो ये तो दोहरा मापदंड है, हम दोहरा मापदंड कहीं नहीं अपनाते, ना बिल्कुल भी कंफ्यूज्ड है।